नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 12 जून सोमवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। इस न्यूज़ बुलेटिन के प्रायोजक हैं Vini Vini cake and more. सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज के हेडलाइंस पर। पीएम मोदी अमेरिका में रचेंगे इतिहास, प्रतिनिधि सभा व सीनेट में देंगे भाषण। भारत की जीडीपी तीन पॉइंट पिछहत्तर ट्रिलियन डॉलर पहुंची, नौ साल पहले दो ट्रिलियन थी। आज श्रीगंगानगर, हनुमानगढ़ सहित छह जिलों में बारिश की संभावना। भाजपा तेरह जून को करेगी सचिवालय का घेराव। लूणकरणसर में बदमाश के मकान पर चला पुलिस का बुलडोजर। और अब खबरें विस्तार से। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन और प्रथम महिला जिल बाइडन के निमंत्रण पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 21 से 24 जून तक संयुक्त राज्य अमेरिका का दौरा करेंगे। उनकी ये यात्रा ऐतिहासिक होगी। पीएम मोदी 24 जून को अमेरिकी कांग्रेस के संयुक्त सत्र को दूसरी बार संबोधित करेंगे। ऐसा करने वाले वे भारत के पहले प्रधानमंत्री होंगे। उन्हें प्रतिनिधि सभा और सीनेट दोनों ने ऐतिहासिक भाषण देने के लिए निमंत्रण दे दिया है। व्हाइट हाउस ने अपने संदेश में इस बात पर जोर दिया है कि ये दोनों देश के गहरे और करीबी गठबंधन की फिर से पुष्टि करने का अवसर है। भारत का सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी तीन पॉइंट पचहत्तर ट्रिलियन डॉलर तक पहुंच गई है। 2014 में ये लगभग दो ट्रिलियन डॉलर थी। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के ऑफिस ने एक ट्वीट में इसकी जानकारी दी। सीतारमण के ऑफिस ने ट्वीट में लिखा कि भारत दुनिया की दसवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था में पांचवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया है। भारत को अब ग्लोबल इकोनॉमी में ब्राइट स्पॉट कहा जा रहा है। राजस्थान में तेज हवाओं के साथ बारिश का दौर सोमवार को भी जारी रहेगा। इस दौरान पूर्वी व पश्चिमी राजस्थान के छह जिलों में 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा भी चल सकती है। मौसम विज्ञान केंद्र जयपुर के अनुसार आज पूर्वी राजस्थान के जयपुर, भरतपुर, अजमेर तथा पश्चिमी राजस्थान के जोधपुर व bikaner संभाग के छह जिलों में बरसात देखने को मिल सकती है। रिपोर्ट के अनुसार प्रदेश में बारिश का असर आगामी चौदह जून तक जारी रहने की संभावना है। अलवर, भरतपुर, धौलपुर, झुंझुनू और पश्चिमी राजस्थान के हनुमानगढ़ व श्री गंगानगर में भी बारिश की संभावना है। चुनावी साल में भाजपा राजस्थान की गहलोत सरकार को घेरने की तैयारी में जुटी हुई है। इसी कड़ी में बीजेपी भ्रष्टाचार व कानून व्यवस्था जैसे मुद्दों को लेकर मंगलवार को सचिवालय का घेराव करेंगी। इसकी तैयारियों में बीजेपी प्रदेश अधिकारियों से लेकर पार्षद और कार्यकर्ता जुटे हुए हैं। सचिवालय के घेराव से पहले सुबह ग्यारह बजे बीजेपी मुख्यालय पर सभी नेता जुटेंगे। इसके बाद पैदल मार्च करते हुए सचिवालय पहुंचेंगे और घेराव करेंगे। बीजेपी नेता प्रदेश कांग्रेस सरकार के खिलाफ भ्रष्टाचार को लेकर मुखर हैं। भाजपा प्रदेश पदाधिकारियों के साथ बड़ी संख्या में कार्यकर्ता कल सुबह बीजेपी मुख्यालय पर जुटेंगे। bikaner जिले में लूणकरणसर थाने के हिस्ट्रीशीटर दानाराम उर्फ दानिया सियाग के पिता के घर पर सोमवार अल सुबह पुलिस का बुलडोजर चल गया। ढाई घंटे में बुलडोजर ने दो मंजिला मकान को जमींदोज कर दिया। दानाराम के पिता व परिवार के अन्य सदस्य बेबस खड़े देखते रहे। कार्रवाई के दौरान चार थानों की पुलिस जाब्ता तैनात रहा। अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक ग्रामीण दीपक शर्मा ने बताया कि दानाराम सियाग पुलिस का वांछित अपराधी है, जिस पर हाल ही में पचास हजार रुपये का इनाम घोषित है, जो पुलिस की पकड़ से दूर है।
अब सरकार और पुलिस मुख्यालय के बदमाशों की आर्थिक रूप से कमर तोड़ने के इरादे से उनकी चल अचल संपत्तियों का ब्यौरा तैयार किया गया है। राजस्थान के जेल कर्मी तेरह जून से सरकार के खिलाफ प्रदर्शन करेंगे। सात दिनों तक जेलों में कर्मचारियों की ओर से विरोध प्रदर्शन किया जाएगा। इस दौरान काली पट्टी बांधकर जेल कर्मी विरोध जताएँगे। इस मामले में जेल कर्मियों की ओर से जयपुर में डीजी जेल को ज्ञापन दिया गया है। इसमें बताया गया है कि उन्नीस सौ अट्ठानवे में हुई वेतन विसंगति को दूर किया जाए। इसके लिए लंबे समय से जेल कर्मियों की ओर से आंदोलन किया जा रहा है। जयपुर, जोधपुर, कोटा, अजमेर सेंट्रल जेल सहित पैंतीस सब जेल और शेष जिला जेलों से डीजी जेल को ज्ञापन दिए गए हैं। चुनावी साल में नेताओं का एक दल से दूसरे दल में आना जाना शुरू हो गया है। कांग्रेस के दिग्गज नेता रहे वे पूर्व मुख्यमंत्री रहे जगन्नाथ पहाड़िया के पुत्र ओम प्रकाश पहाड़िया आज दोपहर दो बजे बीजेपी में शामिल हुए। वहीं पूर्व राष्ट्रपति प्रतिभा पाटिल के भतीजे विजेंद्र सिंह सहित दो अन्य लोग भी बीजेपी की सदस्यता लेंगे। इनमें अलवर से बसपा प्रदेश महासचिव ओम प्रकाश वर्मा भी बीजेपी की सदस्यता ग्रहण कर रहे हैं। वहीं पूर्व आईएएस चंद्रमोहन मीणा भी बीजेपी में शामिल हो रहे हैं। भाजपा प्रदेश कार्यालय में दोपहर दो बजे प्रदेश प्रभारी अरुण सिंह व प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी की मौजूदगी में ये लोग पार्टी की सदस्यता ग्रहण करेंगे। कांग्रेस अध्यक्ष के चुनाव के बाद से लगे पड़े संगठन का पुनर्गठन का आज ऐलान हो सकता है। कांग्रेस मुख्यालय पर आज संगठन के प्रभारी मुकुल वासनिक, मीडिया विभाग के प्रभारी महासचिव जयराम रमेश एक विशेष प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले हैं। कयास लगाए जा रहे हैं कि इसमें कांग्रेस संगठन के पुनर्गठन का ऐलान किया जाएगा। हालाँकि इसकी आधिकारिक तौर पर पुष्टि नहीं हुई है। सूत्रों के मुताबिक खड़गे के खिलाफ अध्यक्ष पद का चुनाव लड़ने वाले शशि थरूर को भी इन्हें संगठन में जगह मिल सकती है और वहीं खड़गे के समर्थन में अपना नाम वापस लेने वाले दिग्विजय सिंह को भी नई टीम में बड़ी ज़िम्मेदारी के साथ वापस बुलाया जा सकता है। राजस्थान विधानसभा चुनाव से पहले ही ईडी ने सियासी संग्राम में एंट्री ले ली है। पेपर लीक माफिया के खिलाफ कार्यवाही के बाद अब ईडी के रडार पर मुख्यमंत्री के पुत्र वैभव गहलोत करप्शन के मामले में आ सकते हैं। दरअसल भाजपा की रणनीति राजस्थान के रण में भ्रष्टाचार को भी अहम मुद्दा बनाने की है। उधर सचिन पायलट भी सरकार पर भ्रष्टाचार के मामले में कार्रवाई न करने पर आरोप जड़ रहे हैं। भाजपा एक और कांग्रेसी नेताओं और मंत्रियों की करप्शन की पोल खोलेगी, वहीं दूसरी ओर ईडी भी करप्शन के खिलाफ कार्यवाही तेज करेगी। राजस्थान के सरकारी विद्यालयों में कक्षा एक से आठवीं तक के विद्यार्थियों को एक जुलाई से रोजाना दूध पिलाया जाएगा। मिल्क पाउडर से तैयार किए जाने वाले इस दूध को वितरित किए जाने से पहले स्कूल के शिक्षक, अभिभावक या विद्यालय प्रबंधन समिति सदस्य चखेंगे। दूध को दो जनों के चखने के बाद उसकी गुणवत्ता ठीक होने पर ही विद्यार्थियों को पिलाया जाएगा। विद्यार्थियों को पिलाए जाने वाले पाउडर मिल्क की मात्रा का अंकन विद्यालय की दीवार पर किया जाएगा। इससे हर किसी को पता लग सके कि कितना दूध विद्यार्थी को दिया जा रहा है।
राजस्थान में निःशुल्क एवं बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम के तहत अभिभावकों की ओर से आवेदन किए गए थे, जिसमें अभिभावक आज सोमवार तक संशोधन करवा सकते हैं। आरटीई को लेकर यदि अभिभावकों की कोई समस्या या शिकायत है तो वो घर बैठे ही दर्ज करवा सकते हैं। राजस्थान स्कूल परिषद की ओर से अभिभावकों की सुविधा के लिए व्हाट्सएप नंबर जारी किए गए हैं। अभिभावक व्हाट्सएप नंबर सात शून्य एक चार आठ एक दो तीन सात पाँच और सात शून्य एक चार आठ सात आठ शून्य एक दो पर शिकायत कर सकते हैं। भीलवाड़ा जिले में शुद्ध पानी के नाम पर बड़ा कारोबार चल रहा है। जिले में शुद्ध एवं शीतल पानी के लिए 200 से अधिक आरओ प्लांट चल रहे हैं। इनमें करीब 70 अकेले भीलवाड़ा शहर में हैं। इनमें 80 फीसदी से अधिक पानी की नियमित जांच से दूर हैं। नियम तीन माह में एक बार पानी की जांच कराने का है, लेकिन यह नियमों की अनदेखी हो रही है। शुद्ध व शीतल पानी की आस में इन आरओ प्लांट से कैन मंगवाने वालों की सेहत पर भारी पड़ सकते हैं। हालांकि जिम्मेदार विभाग जांच और गड़बड़ी की ओर आंखें मूंदे हुए है। राजस्थान में मिशन 2023 के लिए कांग्रेस ने कमर कस ली है। सबसे पहले ऐसी सीटों का प्लान बनाया जा रहा है जहां कांग्रेस दो या तीन बार से लगातार हार रही है। पार्टी अब ऐसी सीटों पर उम्मीदवार चयन के लिए जीत का फॉर्मूला तलाशने में लगी है। इन सीटों पर उम्मीदवारों के चयन के दौरान कई पहलुओं पर ध्यान दिया जाएगा। राजस्थान में करीब 40 से ज़्यादा सीटें ऐसी है जहां कांग्रेस लगातार कई चुनाव हार चुकी है। प्रदेश कांग्रेस के प्रभारी सुखजिंदर सिंह रंधावा ने भी इस बात को स्वीकार करते हुए कहा कि इन सीटों पर सारे समीकरण देखे जाएंगे और इसके बाद ही उम्मीदवार तय होंगे। अरहर का उत्पादन घटने और मांग के निरंतर बने होने से थोक मंडियों में अरहर दाल के भाव आसमान छूने लगे हैं। सरकार की ओर से अरहर की बढ़ती कीमतों को काबू करने के लिए स्टॉक लिमिट लगाने के फैसले का फिलहाल असर पड़ता नहीं दिख रहा है। एक माह के दौरान जयपुर मंडी में अरहर दाल के दाम करीब पचास रुपये प्रति किलो तक चढ़ चुके हैं। जयपुर मंडी में अरहर दाल थोक के भाव एक सौ पचास रुपये प्रति किलो तक पहुंच गए हैं। अजमेर में एशिया की सबसे बड़ी मार्बल मंडी की चमक पूरे देश में फैल रही है। बड़े व्यावसायिक और आवासीय निर्माण में बढ़ती मांग और कई प्रदेशों में गोदाम खुलने से इसकी ख्याति बढ़ी हुई है। इससे ग्रेनाइट व मार्बल का कारोबार डेढ़ गुना से अधिक बढ़ गया है। इसका लादान अब तक का सर्वाधिक है। हालांकि इसमें अस्सी फीसदी भागीदारी ग्रेनाइट व बीस प्रतिशत मार्बल की है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।